जय माता दी। साथियों, आज एक और सुंदर ऑर्नामेंटल फूल की बात करते हैं, जो एक कांटेदार झाड़ी में खिलता है। यह दक्षिण अमेरिका का मूल निवासी है। यह पौधा दूसरे पौधों के सहारे 12 मीटर तक ऊंचा चला जाता है। धूप और पानी मिलता रहे तो यह हरा भरा रहता है। यह पौधा जल्दी बढ़ता है, इसलिए इसको कंट्रोल करना ज़रूरी होता है। इसकी कटिंग और प्रूनिंग होती रहनी चाहिए। इसके फूल ज़्यादातर सफ़ेद या ऑफ वाइट होते हैं, जो बिल्कुल पतले और ट्रम्पेट शेप में होते हैं और बाहर रंगीन पेपरी पंखुड़ियाँ लगती हैं, जो असल में मॉडिफाइड पत्तियाँ ही होती हैं। इन कागज़ जैसी पंखुड़ियों के कारण इसे पेपर फ्लावर भी कहते हैं। मैं बात कर रही हूँ Bougainvillea की, जिसे हिंदी में बूगनबेल कहते हैं। इसके विदेशी भाषाओं में अनेक सुंदर सुंदर नाम हैं, जैसे primavera, rosita, riso, Santa Rita, roseiro, अन्य बहुत से नाम हैं। इसकी पत्तियां हार्ट शेप की होती हैं और फूलों के साथ जो पंखुड़ियाँ होती हैं, जो मॉडिफाइड लीव्स होती हैं, वो अनेक रंगों में पाई जाती हैं, जैसे लाल, सफ़ेद, ऑरेंज, मजेंटा, पीले, पिंक, पर्पल। इसकी कई हाइब्रिड नस्लें बनाई गई हैं। आज इसकी 300 से भी ऊपर किस्में हैं। Bougainvillea को आज दुनिया के गर्म देशों में खूब जाना जाता है। इस पौधे को धूप पसंद है और यह लैंडस्केपिंग में काम आता है। ठंडे क्षेत्रों में इसे हाउस प्लांट या हैंगिंग बास्केट के रूप में रखा जा सकता है। यह पौधा कम पानी और नमकीन पानी भी झेल लेता है, इसलिए इसे तटीय प्रदेशों में भी लगाया जाता है।
यह बाड़ बनाने के भी काम आता है। इसकी झाड़ियों में कांटे तीक्ष्ण होते हैं। नवंबर से मई तक इसमें फूल आते हैं। इसको टिप कटिंग से प्रोपगेट करते हैं और क्योंकि ये जल्दी बढ़ता है, इसलिए इसे प्रूनिंग भी चाहिए होती है। यह पौधा Bonsai बनाने वालों को भी पसंद है। वैसे यह ज़मीन पर ही सही चलता है। ज़्यादातर Bougainvillea में कीड़े नहीं लगते, लेकिन फिर भी कुछ कीड़े इसे नुकसान पहुंचा लेते हैं, जैसे कैटरपिलर, टाइगर मॉथ जैसे इंसेक्ट्स। Bougainvillea की एक किस्म Guam का ऑफिशियल फ्लावर है और Bougainvillea Grenada का राष्ट्रीय फूल है। साथियों, ऐसी ही फूलों की दिलचस्प जानकारी बढ़ाने के लिए please like, share and subscribe this channel. जय माता दी।